हाई आपको बदाए कि बहुत पास है में में एक्साम होने वाला है तो उस तरे लेटिड प्रोब्रम यहां आते हैं भुच्छों कि जो क्वेश्ट मेपर्स हैं वो तो साइट वे अवेलबल हैं बर उनकी आंसर की और वी कंप्रीड सलुशन अवेलबल नहीं होते हैं तो मैं यहां पर क्या करने वाल हुआ है तो साल एडनी का जो question paper है वो solve करूँगी लेकिन हाँ अब यहां पर questions मैं solutions आप पर प्रोवाइड कर दूँगी बर जो question paper होगा उसकी PDF आपको description box में मिल जाएगी वहां से आपको download link मिलेगा आप जाके download कर सकते हो ठीक है तो मैं directly यहां यहां पर क्वेशन फोल गवालने स्टाट गरों वह भी कहां से सबसे last question से क्योंकि last मैंने दिखा है तो 86 to 120 questions है paper में वो सारे organic questions है तो मैं start कर रहे हूँ पहले सारे organic के sequentially सावे question कराऊंगी उसके बाद हम जंप करेंगे दुर्गयाने को physical पर ठीक है तो मैं start करते है question number 120 paper ता सबसे last question तो यहां पर है which of the following does not undergo mutarotation अब सबसे पाहली बाते हैं कि mutarotation होता क्या है देखो जो में हमारे पास carbohydrates होते हैं अब हम पर बाद में जाएंगे पहले देखेंगे होते हैं देखने होता क्या है देखने आ सबसे को रहा है आपके बात लीडीज कोई ग्रूप है इसने अब लागा क्या करते हो suppose आपने क्या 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 है इसमें एड़ कह है एल्गोछ लेट से है CHTOH for example तो क्या होता है next step next step होता ही है कि यहाँ पर है negative charge और जो यह oxygen यहाँ पर है इसने attack करना है carbon पर ठीक है तो हमारा तास क्या बनेगा O minus और यहाँ पर आएगा O CH3 और यहाँ पर और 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 ग्रूप लगाई होगा carbon की charge होते हैं यहाँ पुछल ग्रूप सा ग्रूप सा ग्रूप होग तो हमान पर ग्रूप क्या है हम पर लगा है O CH3 और यहाँ पर है OH तो चुछ सेम कारण हों पर OH और O CH3 गूप होता है मदले है सेम कारण होड़ और OH और और आलगा होता है और बनेग तो इसको हम बोलता है chemi-acitted ठीक है, इसको हम बोलता है chemi-acit इसमें इस ओवे रिप्लेस कर दूम है, for example, मैंने यहां पर क्या क्या किया? प्रिसस-C-S-T-O-S प्रिट किया, इसमें अब क्या होगा? म्यूटर रोटेशन के हमार पास क्या अविलिबिलिटी होनी चाहिए? हमार पास होना चाहिए हमिएगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगेगे तो अगर यहां पर लगा वागर यह आफा फों और आप अगर मैं ओश को इसे टोलिटाल को पुज़िशन पूलादू तो यह बीटा फोंग और आजएगा है और आजएगा एक ये बाद पर हमें बुल्कोस की, मादर हम पर कहें हमाई अपो बीटा फोंस हैं इन में भी क्या होता है? इस फोग मैं सपोस्थ बुल्कोस दिया मैंने, कार्भोहड़ित है इसको water में सँोस्थ डगया व्युक्त है कि हाला है? एक बैसे बैसे कि ओपन चीन होगा, फेर से वापसर ही हाँ है, एलप और बिता में इकनफर हुए था है, युके बैसे से बैसे बैसे हैając बैसे र intentar करती हैक यहां से पिरसे काई एक बिवरे वायगा alpha और beta में इस तरह से आता है तो यह होता है meta rotation इसके लिए necessity क्या है कि हाँ पर क्या होना चाहिए आपके हमीacetal group होना चाहिए तो है सब सब्सक्रों करो जो यह वादी carbon है इसमें लगावा है O और यह पुरा R माल लेता है काई chain और यह आपके लगावा है O तो यह कहा है hemiacetal अगर कुछ cases में ऐसा होता है वाय पस O R लगावा होता है और let's say H अब क्या है जो यह वाला O है इसमें भी R group है और जो यह वाला है इसमें लगावा है तो यह कहा है acetal structure कुछ इस तरह का होता है यहाँ तो मेने बनाया बीपोस अल्पा लारी फोंका तो इसमें लगावा है CH2OH इसमें लगावा है यहाँ पर OH और उसके बार यह यह कहाँ होता है किसे हमारे फ्रक्टोस से CH2OH आप इसमें लगावा है तो यहाँ पर इस तरह से होता है और यहाँ के CH2OH तो यह structure है हमारे इसका सुक्रोस का अब मैंने आपको बोला है muta rotation field का चाहिए हमें hemiacidal group यहाँ पर चाहिए carbon है इसके पास एक तो यह O लगावा है और O के साथ H होना चाहिए इसके बढ़े आपके कहा है कोई भी carbon है तो मैंने भी यह क्या होगी तो उसका हम O R आपने लिए और यहाँ पर oxygen साथ फिर से carbon तो यह भी कहा है O R तो यह मारा कैसा सुरुप है acidil इसलिए आपका इसका आपका सुक्रोस option A अब देखते है next question पहले बोल कि हम reverse order पे जा रहे है अब देखेंगे one more question inner reaction C6H5 CO CH0 यह आपको substrate given है और इसमे डाला आपका देखना आपक पीडिया जान से ज़रूर दानूर कर ले ना उसके बाद भी questions का solutions देखना पी favor ही क्या होता है options की देखने में बहुत अधर important होता है क्योंकि देखना answer देखने में तो बहुत अलग बात है but questions solve कर देखना है आपको साहे options ऐसे जो confused कर सकते हैं answer के आपको दिखना है options के आपको देखना है अब देखो यहापर क्या possibility है concentrated NOH यहापर लिखा होगा है अब में दो difference है अगर जो base है NOH वो ऐसे base भी काम कर सकता है तो OH- क्या कर सकता है H plus निकाल भी सकता है और OH- ऐसे nucleophile भी act कर सकता है क्योंकि हम आपको क्या carbonyl यहापर electronegative भी difference से दोनों में ही होगा है with a negative with a positive तो यहापर भी attack कर सकता है OH- अब हमें देखना है कि यह base काम कर गाया या या अधा nucleophile अधा अधा निकलियोफाय अधा तो जब इसके concentration का आधा हो गी है तो उसमाले कि इसमें चांस भी गाया अधा nucleophile act कर लेगा और उपर से आपको एसदिक HP को अधा एक ही condition बन दीए तो आपको इसको nucleophile react करना पड़े अधा nucleophile और उपर से concentrated to mention किया होगा अब हम आपको आपको दो बाते हैं इसमाले पर attack करें या इस वाले पर तो आपको यह पता होना चाहिए कि जो LDH होता है LDH जो है वो जादर reacting होता है ठीक है LDH जादर reacting होता है तो इसदी OH माइस आपको यहाँ पर attack करेंगा इसको नहीं देखेगा सिर्फ इसपर attack करेंगा तो देखो C6 हैसे कैसे कैसे देखेगा और आपको क्या होगा और यहाँ पर आगे लगया है ह। इता ठीक है अब यह reaction कुन से है क्यादी जादी reaction क्यादी जादी reaction reaction चीक है अब देखो next time में क्या होगा अब तो यह वाला H है यह क्या रस्पन है यहाँ से H- निकलेगा और यहाँ अधर negative इधर आया है positive और यह H- आके इस पर नहींगा जैसे ही H- निकले है पोजिटिव चार जाएगा इस पर निकले है अब आप देखो next time क्या होगा कि यह तो क्या है Acidic acid मतरब acidic group type Acidic is acidic और यह क्या करेगा H- को abstract कर सते है कि हांसे H plus निकलेगा चाहां के minus 3 यह पर जाएगा इसमें क्या होता है हमारे जो carbon ह ही compound होता है उस तो oxidation ही होता है Oxidation की क्या बनेगा Acid और Reduction की क्या बनेगा Alkohol ठीके अब देखो यहाँ पस Acid वाला Acid वाला गूप आँगा और यहाँ अगया Alkohol वाला और next step क्या दियाँगा Hydrolysis मतलब H-Plus यहाँ से आजाएगा और यहाँ पास किया देगा अब आप देखो यह कॉंसा Option है C-C-H-5 C-O-H और C-O-H यहाँ से Option No.4 यहाँ फोजेगा Correct next question देखो question No.1-8 उसमें क्या है Bakelite is formed by the condensation O तो उसका आँसर आपको पताई होगा और आप याद कर सकता Phenol और Formaldehyde Option No.4 Phenol और Formaldehyde condensation से विकाम ही गाया question No.1-7 CH2 double known CH2 और यहाँ पर reagent हमाल पास add किय होए है HG OAC2 methanol और 7-7 में add किया है NADH4 यह कैसे रियाक्षन है malcuration demulcuration आपने पढ़ने होगी तो यहाँ पर देखू क्या होगा first step में यहाँ पर देखू ही जो L3 होती है electron rich तो यह अपने इलेक्स पाइब़ों OAC तो यहाँ पर देखा positive sign इस तरह का substrate बन गया अब next step में यहाँ पर साथ पर देखा रगा अब next step में यहाँ पर साथ पर देखा रगा तो जैसे की bone break करेगा suppose मैं इसको यहाँ पर ऐसे break किया ठीक है negative देख जैसे positive आईगा तो positive पर इतनों अटेक करेगा next time में क्याँ आपन जाएगा हमारे पास इधर CH3 O साथ इसके H लगा होए रहे और यहाँ पर CH2 Hg O Hc इतना ठीक है यहाँ पर कहा है plus sign next time में क्या होए H plus sign से निकल जाएगा इसको neutralize करके और में पास CH3 तो यह है आपका final answer और यह है option number 2 यह है आपका second option Question number 116 आपको फिर से बोल रही हूँ PDF 0 डाउनूड कर ले ना से आप ऐसे questions लेहिन से benefit नहीं होगा आपको पास question available होना चाहिए पहले ठीक है पहले question देखो चालो options देखो Solve करने का चाहिए पहले Solve हो जाते तो very good उसको फिर check कर लो मैंने कैसे Solve कर वाया है अगर नहीं होता फिर देखो solution ठीक है directly ऐसे solution solution देखते आपको question paper तक देखना नहीं ऐसे नहीं कहिना है जादा पहले पहले question देखो options देखो then देखो solution तो बनाजीस question है which one of the following adheans will give reacemic mixture with bear's reagent अब bear's reagent होता है यह region हम यूज करता है यह region हम यूज करता है for the identification of unsaturation मतलब unsaturation is compound होगा वो positive bear's test देता है और bear's test हम उसकरता है k-4 अब नहीं बोला है Reacemic mixture मिलना चाहिए हमें वो बड़ी सारे agnes देवी है पोज़र के test हो सभी देंगे बढ़ चाहिए अब आपको इस चीज़ याद करने है मैंने यह enterprise case paper में इसी concept और जो आपको बता रहे हुँ है उस concept पे तीन question पुछे हो है organic के सिरफ same concept से एक ही paper दो तो आपको क्या करना है मैं देखो कुछ में याद के वाद में आपको आपको याद करना है कार ऐसी करके कार्टम करके याद करना है इसका मदल भी है C4 6 A4 France A4 NT वह आपको भी A4 NT R4 Resume M4 M4 माजब यह हुआ अगर L3 जो है वो cis है और जो mechanism है वो anti addition है माजब anti कोई भी mechanism से मारा reactant add कर रहा है तो मारे पास बनेगा R3 मिचल इससे आप उसरा derive कर सकते हो गर हमारे पास trans होगा और anti की mechanism होगा sorry अगर हमारे पास sin mechanism होगा तो मात में मिलेगा क्या miso ठीक है इससे तरह से और यहाँ पर हमारा का stress होगा और अगर sin mechanism होगा तो में मिलेगा R3 R3 मिक्षर R3 मिक्षर दो केस में मिलता है अगर cis है और anti addition है तो में मिलेगा R3 और अगर cis है और sin addition है तो अपर क्या मिलेगा हमें फिर से resume है तो आप यहाँ से देखतो दुझे प्रिक होती है इसका बीजिली solve कर सकते हो कि यह हमें फ्रांस है मारतास anti और anti mechanism चल रहा है तो हमें मिलेगा मिजू तो हमें यह दिखना है sin addition है sin addition है S चाहिए और उपर से मिलेगा चाहिए मिजू तो यहां से मिलेगा मिजू और यहां से मिलेगा हमें यहां पर आएगा मिजू और यहां पर आएगा आपका resume इस तरह से होता सिस के case में के empty addition है तो resume मिलेगा ठीक है ठीक है अगर empty है तो mezzo और अगर sin addition है तो resume ठीक है इस तरह से आपको पढ़ता है अब यह चीक है अब यह mezzo है अब देखो मैंने आपको बुला है के मेलों पूर में होता है sin addition sin और resume यहां पर यह बना बनता है हमारा तो तब हो गई है हमारे पास कैसी होगी ट्रांसल्कीन तो अपने options चेक करो ट्रांसल्कीन किसमें है ट्रांस्स्टू बुटीन तो option जो 3 है आपका वो करेक्ट हो जाएगा ठीक है उसे वहां लिखते है 115 question जो 115 question है इसमें आपकोई substrate दिया हुआ है CH3 इदर लगा है D और रिजन दिया है BH3 तो यह कैसे रियक्शन है है Hydroboration THF और यहां पर है NaOH H2O2 अब देखो इसमाले question हों कैसे solve करते हैं सबसे पहले BH की add करना है तो यहां पर क्या बात है मैंटा score number एक transition state बनती है और कैसे करना है आपको directly को बताते हैं जिसे ही double bond है तो जहां आपका hindrance कम होगी इसको बेसिली ब्रेक कर को दो चीज हो में 1H-, 1BH2&Ohand तो आपको क्या करना है जहां पर hindrance कम है वहां पर h- सोरी जहां पर hindrance कम है weeks हो मैंट बिय और जादते है जादा ही है आप परbsれた volume L sí तो हम क्या करेंगे ? CS3 के साथ लाएंगे H और बाकी दुसरे लाएंगे BH2 और यह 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 आपर B इतना ठीक है Next step लिगा होता है NUSH2O2 तो लिगा हम पर लिगा है BH2 को लागे यह आपर OVH लिगा हमके अनिसम देख लिए ना Hydroborexal reaction है इससरे हो गया तो लिगा मिस्ट्री कैसे देखेंगे स्ट्रीयो के मिस्ट्रीक लिए बात ही है कि जिसनी प्ले से हमारा BH2 भी आता है तो दो रुकी से होगी अगर H हमारा depth से है यहाँपर तो OV क्या होगा? depth से जिसनी प्ले से आपको उसी प्ले से रगाना है और बाकी दूसरे प्ले से ओटमेटिकली जो गुरू मेंशन किया होगा है वो आजेंगे ठीक है तो रसी होजाएगा D ओके और नेक्स्ट आप में क्या करेंगे? NaOH, H2 मोट करेंगे इसको OH किना देगा तो यह है आपका final product और किसमें किया होगा है ऐसा? यह आपको मैंशन किया होगा है देखो आपको धान रहन है H2O is same clean में होनी चाहिए तो ऐसा option के है option 4 जिसमें तोनों कहा है same clean तो इसको आपको जाएगा पाइज आपको जाएगा नहीत पाइए जाएएप चाहिए जाएएपके कपषण अनाओब इस्थिक्पो पाइएiffs होता है झाल झाल